हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको जुलाई 2022 गृह प्रवेश के सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त कौन से हैं इसके बारे में जानकारी दूंगा। और यदि जुलाई में नया मकान बनकर तैयार है, गृह प्रवेश करना चाहते हैं, तो आज जो जानकारी दे रहा हूं इसको ध्यान से देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि कौन-कौन से शुभ मुहूर्त हैं जुलाई के महीने में, इनमें आप गृह प्रवेश कर सकते हैं। इसके साथ ही तारीख बताई जाएगी, विशेष बात, गृह प्रवेश का समय भी बताया जाएगा और इसके साथ ही आपकी राशि अनुसार कौन सा मुहूर्त आपके लिए अच्छा है यह भी आपको पता लग जाएगा यदि इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे। तो यदि नया मकान बनकर तैयार हो जाता है और जुलाई में आप करना चाहते हैं, या कोई पुराना मकान है उसको तोड़कर नया बनाया है, या आपने अपने पुराने मकान के ऊपर एक मंजिल और बनाई है उसका मुहूर्त करना चाहते हैं, तब भी इनको, इन मुहूर्तों को ले सकते हैं। तो सबसे पहला मुहूर्त कौन सा है जुलाई महीने का? आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष सप्तमी बुधवार दिनांक 6 जुलाई 2022, उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है और गृह प्रवेश का समय क्या है? सुबह 6 से नौ बजकर पंद्रह मिनट तक। तो सुबह 6 बजे से लेकर सवा नौ के बीच में आप गृह प्रवेश कर सकते हैं, या इसके बाद सुबह 11 से ग्यारह तैंतालीस के बीच में भी कर सकते हैं। तो 43 मिनट आगे और है, इन मुहूर्तों, दोनों मुहूर्तों को आप ले सकते हैं। लेकिन ये जो 6 जुलाई 2022 का मुहूर्त है, आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष सप्तमी का, यह मिथुन, तुला और कुंभ राशि वालों के लिए शुभ नहीं है। यदि आपकी मिथुन राशि है, तुला राशि है, कुंभ राशि है, तो आपके लिए यह मुहूर्त शुभ नहीं है। अब मान लीजिए पति और पत्नी दोनों में से एक की भी राशि इन तीन राशियों से अलग है, तब इस मुहूर्त को किया जा सकता है, कोई समस्या वाली बात नहीं है। अब बात करेंगे दूसरे मुहूर्त के बारे में। दूसरा मुहूर्त है आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष अष्टमी गुरुवार, चित्रा नक्षत्र है। दिनांक है 7 जुलाई 2022 और समय क्या रहेगा? दोपहर बारह बजकर बीस मिनट से लेकर एक बजकर दस मिनट के बीच में। तो कुल मिलाकर यह अभिजीत मुहूर्त है, इसमें आप गृह प्रवेश कर सकते हैं। इस दिन हवन भी होगा, हवन की प्रक्रिया भी होगी। और इस पूरी प्रक्रिया को समझने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर एक वीडियो में प्रेषित करूंगा, उसको आप अवश्य देखें। गृह प्रवेश की पूरी प्रक्रिया वहां पर आपको मिल जाएगी। मिथुन, तुला और कुंभ राशि वालों के लिए यह मुहूर्त भी शुभ नहीं रहेगा 7 जुलाई 2022 का।
जिन राशियों का नाम नहीं लिया है उनके लिए तो यह मुहूर्त शुभ रहेगा, लेकिन मिथुन तुला कुंभ राशि वालों के लिए शुभ स्थिति नहीं है। उनका चंद्रमा इस दिन शुभ नहीं रहेगा। वापस वही बात, पति और पत्नी में दोनों में से एक की भी राशि अन्य है इन तीन राशियों से, तो मुहूर्त को किया जा सकता है, कोई समस्या वाली बात नहीं है। अब बात करेंगे अगले मुहूर्त की। आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष दशमी शनिवार, स्वाति नक्षत्र है, दिनांक है 9 जुलाई 2022। तो 9 जुलाई को भी मुहूर्त है गृह प्रवेश का। समय क्या रहेगा? सुबह सात बजकर चालीस मिनट से नौ बजकर पंद्रह मिनट तक। तो सात चालीस से नौ पंद्रह इस समय में गृह प्रवेश कर सकते हैं। लेकिन ये जो मुहूर्त है 9 जुलाई 2022 का, यह कर्क, वृश्चिक और मीन राशि वालों के लिए शुभ नहीं है। तो इस बात को भी समझें, अन्य राशि वालों के लिए कोई समस्या वाली बात नहीं है। घर का जो मालिक है उनके नाम से अगर आप देख रहे हैं और उनकी राशि कर्क, वृश्चिक, मीन है तो फिर मुहूर्त नहीं हो सकता है। लेकिन पत्नी की राशि अलग है तो पत्नी के नाम से भी दे, देखा जा सकता है, कोई समस्या वाली बात नहीं है। फिर इसके बाद देवशयन वाली प्रक्रिया प्रारंभ हो जाएगी 10 जुलाई 2022 को। देवशयन है, देवशयन के बाद अधिकतर शुभ मांगलिक कार्य नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी एक मुहूर्त और बता रहा हूँ, आवश्यकता विशेष में इसको भी कर सकते हैं। एक बात अवश्य ध्यान में रखें, ये जितने भी मुहूर्त बता रहा हूँ आषाढ़ मास के मुहूर्त हैं और आषाढ़ मास के मुहूर्त सामान्य मुहूर्त की श्रेणी में आते हैं। अगर सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त चाहिए तो फिर ऐसी स्थिति तो मैं पूर्व में बता चुका हूँ, वैशाख मास और ज्येष्ठ मास, ये दो महीने अति श्रेष्ठ होते हैं गृह प्रवेश के मामले में। लेकिन फिर भी इन महीनों को आप चूक जाते हैं और नहीं कर पाते हैं, तब जाकर फिर आषाढ़ मास में भी ज़रूरी हो तो गृह प्रवेश कर सकते हैं, कोई समस्या वाली बात नहीं है। तो अंतिम मुहूर्त कौन सा है? आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष द्वादशी अर्थात देवशयन एकादशी को होगा 10 जुलाई 2022 को, और ये जो मुहूर्त है 11 जुलाई 2022 को है। अनुराधा नक्षत्र है, आषाढ़ शुक्ल द्वादशी। समय क्या रहेगा? सुबह छः बजे से लेकर सात बजकर पैंतीस मिनट के बीच में। तो छः से साढ़े सात के बीच में आप गृह प्रवेश कर सकते हैं। लेकिन ये जो मुहूर्त है 11 जुलाई 2022 का, यह मुहूर्त किनके लिए शुभ नहीं है? मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि यदि आपकी है तो आपके लिए यह मुहूर्त शुभ नहीं रहेगा। तो कुल मिलाकर मैंने सारी स्थिति आपके सामने रख दी। और गृह प्रवेश की प्रक्रिया जानना चाहते हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर जो वीडियो है उसको अवश्य देखें।
और यदि आपका मकान अभी ही कंप्लीट हो चुका है तो आपके पास मई का महीना पूरा पड़ा है। मई के जो मुहूर्त बताए हैं, वैशाख और ज्येष्ठ मास के जो मुहूर्त बताए हैं, उनको अवश्य देखें। उन मुहूर्तों को कर लेंगे तो फिर कोई समस्या वाली बात ही नहीं, लेकिन ज़रूरी हो तो फिर इन मुहूर्तों को भी आप देख सकते हैं। लेकिन मकान में एक प्रक्रिया होती है कि मकान पूरा कंप्लीट हो, दरवाजे लग जाएं, मकान में कोई काम बाकी ना हो, फर्श भी लग जाए, सब काम कंप्लीट हो जाए, उसके बाद ही गृह प्रवेश किया जाता है। आधा अधूरा मकान है जिसकी छत भी नहीं डली है या दरवाजे खिड़कियां भी नहीं लगी है, ऐसे घर में प्रवेश नहीं करना चाहिए। इस बात को समझना भी बहुत ज़रूरी है। और यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे अधिक से अधिक शेयर भी करें। घर बैठे अन्य दर्शक भी लाभ उठा सकते हैं। और अभी तक इस वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है तो यहाँ लाइक का बटन है, लाइक भी अवश्य कीजिए। और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आने वाले समय में आपको और भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ और मुहूर्त समय-समय पर मिलते रहेंगे। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।